Hi guys welcome to Be Banker स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज की वीडियो में मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नहीं ज़बरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है अभी आज की क्लास? तो spoken English course जो चल रही है चैनल पर, नाम है कोर्स का बेसिक प्लस कोर्स। इसकी है आज class 13. जी हाँ, क्लास नंबर तेरह है आज। तो जिनको नहीं पता है क्या हो रहा है भाई, कौन सी class 13 है, तो वो बिल्कुल बने रहिएगा, मैं बताऊंगी क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। एक मैं बता दूं पहले थोड़ा सा आपको कि spoken English का कोर्स चल रहा है चैनल पर, बेसिक प्लस कोर्स जो है इस कोर्स का नाम है। आज class 13 है, आपने अगर अभी तक नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाइए क्लास वन से आपको मिल जाएगी वहां पे क्लासेस। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के अलावा आपको कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगी, आपको इस वीडियो के एंड में लिंक मिल जाएगी और आगे जो व्हाट्सएप नंबर बताऊंगी उस पर मैसेज करके भी आप लिंक मंगा सकते हैं। चलिए शुरू करें। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलेगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए और ये वाली क्लास इसके जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की क्लास। तो जैसा कि मैंने बताया चल रहा है चैनल पर बेसिक प्लस कोर्स। 9 नवंबर से जो है ये कोर्स चालू है। जी हाँ, 9 नवंबर से इसकी क्लासेस हो रही हैं। 15 दिनों का ये कोर्स है, फ्री कोर्स है, 1499 का कोर्स बिल्कुल फ्री कराया जा रहा है फेस्टिवल्स की वजह से। Free spoken English का कोर्स है। ये जो आपके सामने स्क्रीन पे आपको टेबल दिख रहा है ये रूटीन है। जी हाँ, रूटीन के तहत क्लासेस आ रही हैं बिना डिले किए हुए, बिना एक भी दिन मिस किए हुए। और ये एकमात्र ऐसी कोर्स है जो कंप्लीट कराई जा रही है, क्योंकि कोर्स तो कई सारे होते हैं भाई, कंप्लीट कितने होते हैं तो ये बात की बात है। तो फिर ये वाली कोर्स जो है वो कराए कंप्लीट कराई जा रही है, पहली बात तो ये। और जो येलो वाले बॉक्सेस आपको दिख रहे हैं उनकी क्लासेस ऑलरेडी आ चुकी हैं, जो रेड वाले बॉक्सेस आपको दिख रहे हैं उनकी क्लासेस आने वाली है। इस रूटीन का आप चाहें तो फोटो लेकर के रख सकते हैं, कैलेंडर पे मार्क कर लीजिए कि कब कब क्लासेस आ रही हैं। सबसे बेहतर तो यही होगा कि आप इसकी प्लेलिस्ट मंगा लें अपने लिए, या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको मिल जाएगी, या तो कमेंट सेक्शन से मिल जाएगी, या तो आप इस वीडियो के एंड में आपको मिल जाएगी, या तो फिर सबसे सहूलियत वाली बात कि व्हाट्सएप पर मैसेज करके मंगा लीजिएगा। तो आपको क्लास वाइज, जैसे एक इंट्रोडक्शन क्लास है, उसके बाद क्लास वन से शुरू हो जाती हैं टोटल क्लासेस, आपको प्लेलिस्ट में टोटल की टोटल क्लासेस जो है वो मिल जाएगी। कहाँ पे आ रही है कोर्स, जिनको भी ज्वाइन करना है भाई, कहाँ पे आ रही है कोर्स, बी बैंकर के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आ रही है। बी बैंकर द्वारा ये कोर्स कराया जा रहा है। ऐसे भी बी बैंकर अब जाना जाता है फ्री कोर्सेज कराने और उन्हें कंप्लीट कराने के लिए। तो बी बैंकर पे ये वाली कोर्स भी आ रही है, बेसिक प्लस कोर्स इसका नाम है। शाम के ठीक साढ़े सात बजे जो है ये क्लास आ जाती है। अगर कई बार डिले वगैरह हो जाए तो उसके लिए पहले से माफी।
तो टेक्निकल इश्यूज की वजह से कई बार थोड़ी बहुत डिले हो जाती है, लेकिन क्लास आती ज़रूर है। तो भाई बी बैंकर पे आ जाती है, शाम के साढ़े सात बजे आ जाती है। रूटीन मैंने आपको दिखा दिया, इसके हिसाब से क्लासेस आती हैं। और जिन्होंने अभी तक इस क्लास को ज्वाइन नहीं किया है, जो नए हैं, उनके लिए घबराने वाली बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपको यही वाली कोर्स करनी है, इसके ये कोर्स जैसे ही खत्म होगी एक दिन के बाद मैं फिर एक कोर्स लेकर के आ रही हूँ, उसको आप डे वन से ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन बेहतर होगा क्योंकि वो वाली जो है इस वाले से एक लेवल एडवांस होगी कोर्स वो वाली, क्योंकि जो भी लोग ये वाली क्लास कर रहे हैं उनको फिर एक लेवल एडवांस वाली क्लोज कर, कोर्स कराऊंगी, ठीक है। तो ये वाली कोर्स आप पहले कर लीजिए, फिर एडवांस वाली भी ज्वाइन कर लीजिएगा। इसको भी अगर आप चाहें तो मैं रिपीट करा सकती हूँ, कमेंट करके बोलिए अगर आपको दोबारा से इस कोर्स को रिपीट करना है तो, तो इसको भी फिर से करेंगे एडवांस वाली कर लेने के बाद, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो जैसा कि मैंने बताया था इंट्रोडक्शन क्लास में पांच पिलर्स के बेसिस पे फॉर्मूला बेस्ड लर्निंग कर रहे हैं, रैंडमली इधर उधर कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं हम लोग, बिल्कुल फॉर्मूला वाइज चल रहे हैं हम लोग। ये पांच स्तंभ है जिसके बेसिस पे आप अंग्रेजी बोलना सीखते हैं और मैं आपको अंग्रेजी बोलना सिखाती हूँ। तो इन पांचों स्तंभों यानी कि पांचों पिलर्स को हमने बहुत अच्छे से इंट्रोडक्शन क्लास में डिस्कस किया, आपके हर एक सवालों के जवाब दिए हैं कि भाई क्यों नहीं बोल पाते, कैसे बोल पाएंगे, इस तरीके के जो भी आपके दिल दिमाग में सवाल होते हैं उन सारे को जवाब दिया है उसमें। मेक श्योर करिए क्लास वन से पहले आप इंट्रोडक्शन क्लास जरूर देख लें। और आज जो है हम लोग हम लोगों ने चारों पिलर्स को कवर कर लिया है। आज जो है पांचवें नंबर की बारी है। हमने वाओ फॉर्मूला पढ़ लिया, हमने वर्ड मीनिंग पढ़ लिया, हमने वाक्यों का हीरो कौन होता है, सपोर्टिंग एक्टर कौन होता है और वर्ब क्या होता है, ये सारी चीजें पढ़ ली हमने। हमने पढ़ लिया वाक्यों को कैसे जोड़ें, हमने वाक्य रचना करना सीख लिया। अब बारी है एक्चुअल गेम प्ले की, यानी कि शो की एक्चुअल बारी है। That is fifth number point. आज हम लोग कॉन्वर्सेशन करेंगे, कॉन्वर्सेशन करेंगे, कॉन्वर्सेशन करना सीखेंगे और ये सारी चीजें आज हम लोग जान करके, यकीन मानिए ये जो है ना, ये बिल्कुल अचूक उपाय है। मतलब इसके बेटर, मतलब इसके बिना और इससे बेहतर आपको कोई उपाय मिल ही नहीं सकता अंग्रेजी बोलने के लिए। जितना हमने कर लिया उसके बाद ये वाली चीज जो मैं आपको आज कराने वाली हूं, अगर आपने इज्जत से, यकीन मानिए अगर आपने बिल्कुल डेडिकेशन के साथ बिल्कुल इज्जत से 21 दिन तक इसको किया तो 22वें दिन से आपको प्रभाव दिखने लगेगा, लेकिन करना तो पड़ेगा। जी हाँ, तो चलिए शुरू करते हैं। आज करने वाले हैं माई डेली लाइफ रूटीन। क्या करने वाले हैं? माई डेली लाइफ रूटीन। ये कॉन्वर्सेशन का हिस्सा है, बातचीत का हिस्सा है। जरा सोच के देखिए, हम लोग दिन भर अपने आप से बातें करते रहते हैं। आपने हो सकता है कभी ध्यान ना दिया हो, पर जरा ध्यान से सोचिए। मान के चलिए आपको बाजार जाना है, ठीक है, आप क्या करते हैं, आपके दिमाग में क्या चलता है कि अभी मैं यहाँ से जाऊंगा, गाड़ी निकालूंगा, या फिर ऑटो से अगर जा रहे हैं तो फिर ऑटो ले लेंगे या मेट्रो ले लेंगे, उसके बाद स्टेशन पे उतर जाएंगे और वहाँ से फिर रिक्शा ले लेंगे और फिर मार्केट चले जाएंगे, इस किराने दुकान पे जाना है, मुझे चावल लेना है, दाल लेना है, फिर जब आया ही हूँ इस मार्केट में तब मैं थोड़े शर्ट वगैरह भी देख लूँगा या कुर्ती वगैरह भी देख लूँगी और फिर घर आ जाऊंगा, उसके बाद मुझे ये करना है, उसके बाद मुझे ऑफिस का ये काम है बचा हुआ है। ये सारी चीज़ें दिमाग में चलती हैं। ध्यान दिया, चलती है दिमाग में ये सारी चीज़ें। ये क्या कर रहे हैं आप? अपने आप से बात कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं भाई? कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं। किससे? अपने आप से। ध्यान दीजिएगा, जब मैंने बताया तो तब आपको जरूर ध्यान आया होगा कि हाँ भाई ऐसा तो होता है। बस आपको कुछ नहीं करना, आपको ये बातें बंद नहीं करनी है, आपको ये बातें करनी है, करती ही रहनी है। आप चाहेंगे तो भी बंद नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारा जो सिस्टम है वो ऐसा ही डिजाइन किया हुआ है, हम लोग अपने आप से बातें करते रहते हैं, दिल दिमाग में मतलब बैकग्राउंड में जो है ये बातें चलती रहती हैं। आपने ये बातें अब से करनी है अंग्रेजी में। कैसे होगा भाई? रातों रात हो जाएगा क्या ये चमत्कार? नहीं होने वाला रातों रात चमत्कार। मैं बताऊंगी कैसे करना है ये चमत्कार। और एक बार अगर ये चीज हो गई तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको अंग्रेजी बोलने से नहीं रोक सकती, आप खुद भी नहीं रोक पाएंगे खुद को। चलिए, तो कैसे करना है भाई? तो सबसे पहले समझ लीजिए, आपको अभी से लेकर के, यानी कि आज से लेकर के, जी हाँ, काल करे सो आज कर वाला हिसाब किताब है, अभी से आज से जो है आपको ले लेनी है एक कॉपी। क्या करना है भाई? एक कॉपी ले लेनी है, एक पेन ले लेना है साथ में। और अगले 21 दिन तक, यानी कि फॉर 21 डेज, अब मैं 21 दिन क्यों बोल रही हूँ ध्यान रखिए, जब भी आप कोई एक चीज, कोई भी एक हैबिट 21 दिनों के लिए करते हैं तो वो आपकी आदत में शुमार हो जाती है और फिर आप उसको करने लगते हैं और आप जो है उसमें बहुत ज़्यादा मास्टर हो जाते हैं। ठीक है, आप, आपको फिर आपकी आदत में शुमार आप करेंगे ही, और जिस काम को आप बार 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 करते रहेंगे वो काम आप सीख ही जाएंगे, है ना। तो अब करना क्या है, आपको ले लेनी है एक कॉपी और ले लेना है एक कलम। आपको लिखनी है अपनी दिनचर्या। जी हाँ, क्या लिखना है भाई? Daily life routine, my daily life routine. Copy पे टाइटल डाल दीजिए कि अब से क्या लिखेंगे भाई, चाहे आप स्टूडेंट हो, चाहे आप ऑफिस गोइंग हो, चाहे आप हाउस वाइफ हो, चाहे आप नॉर्मल कामकाजी लोग हो, जो भी हैं, है ना, दिन के जिस भी वक्त में आपको वक्त मिले, उम्मीद है आपको या तो सुबह वक्त मिलता होगा या शाम को वक्त मिलता होगा। ठीक है, मैं ये दो वक्त मान के चल रही हूं। आपको जिस भी वक्त समय मिले आपको लिखनी है अपनी दिनचर्या। अगर सुबह तो आप पहले दिन वाले लिख लीजिए, अगर शाम तो उस दिन जो किया वो लिख लीजिए। याद रखिए इसमें कुछ कुछ बेसिक्स मैं आपको दे दूं हाईलाइट्स। इसमें आप सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्ट जैसे वाक्यों का ही इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, सिंपल प्रेजेंट मतलब I eat, simple past I ate. इस तरीके के वाक्यों का आप इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको सारी चीजें बताऊंगी कौन से वाक्य इस्तेमाल करने हैं, कैसे करने हैं। बहुत ज्यादा कुछ भारी भरकम चीज नहीं है, बहुत आसान सी है। आपको मैं सैंपल दे दे रही हूं, बस इसी सैंपल पे बेस्ड आपको प्रैक्टिस करनी है। इनमें से जो काम आप करते हैं वो लिखेंगे, जो नहीं करते वो नहीं लिखेंगे, है ना, सिंपल सी बात है। तो अब से लेकर के आज से लेकर के इक्कीस दिन तक आप ये काम करने वाले हैं। सबसे पहले जब भी आप लिखें कॉपी पे, जिस भी आप मान के चलिए पहले दिन लिख रहे हैं या तो आप अगले इक्कीस दिनों तक यही करेंगे। सबसे पहले तो आप ग्रीटिंग लिखेंगे, है ना, आप खुद से बात कर रहे हैं ना, सबसे पहले आप ग्रीटिंग लिखेंगे। अगर आप सुबह लिख रहे हैं तो गुड मॉर्निंग, शाम को लिख रहे हैं तो गुड इवनिंग, सुबह तो गुड मॉर्निंग, शाम को तो गुड इवनिंग। उसके बाद अपना परिचय देना, हेलो मैं रोहन हूं या हेलो मैं रागिनी हूं। ठीक है, क्यों भाई, क्यों? क्योंकि अगर इस चीज को आप प्रैक्टिस करेंगे ना, मुझे पता है आपको लग रहा होगा कि ये कैसी चीज है, मैं अपना नाम क्यों लिखूं। मैंने यहाँ पे सैंपल लिया है रोहन या रागिनी का, पर आपको जो है आपको अपना नाम लिखना है। ठीक है, अब अपना नाम अपनी डायरी पे क्यों लिखेंगे, अपनी कॉपी पे क्यों लिखेंगे? प्रैक्टिस होगी। इक्कीसवें दिन के बाद बाईसवें दिन अगर आपसे कोई पूछ ले ना कि आप कौन हैं, आप देखिएगा आपके मुंह से निकलेगा हाय I am Rohan या हाय I am Ragini, मतलब आपका जो नाम होगा वो निकलेगा ऑब्वियसली। ठीक है, तो ये वाली चीज करनी है। सबसे पहले अपना क्या कर लिया हमने, ग्रीटिंग कर लिया, गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग कर लिया। फिर हमने अपना परिचय दिया, हेलो I am Rohan या हेलो I am Ragini. बात हो गई यहां तक क्लियर। आगे अपनी दिनचर्या लिखनी है, है ना, डेली रूटीन लिखना है। Today I woke up at six A M, आज सुबह मैं छह बजे उठा या आज सुबह मैं छह बजे उठी। आप जितने भी बजे उठते हैं आप वो जो है टाइम यहाँ पे मेंशन कर देंगे। ठीक है, कितने बजे उठेंगे, जितने भी बजे उठते हैं आप उस टाइम को वहां मेंशन कर देंगे। Today I woke up at six A M, ये वाली लाइन तो आपके काम आ जाएगी, बस आपको डेट यहाँ जो समय है वहां पे वो चेंज कर देना है। उसके बाद क्या करते हैं, मैं पहले रिफ्रेश हुआ, फ्रेश होते हैं ना, उसके बाद उठने के बाद हम लोग फ्रेशन अप होते हैं, है ना। I got refreshed first, मैं पहले रिफ्रेश हुआ। ये लाइन तो सबकी सेम जाएगी, सारे लोग रिफ्रेश होते हैं, सारे लोग फ्रेशन अप होते हैं, ब्रश वगैरह कर लिया, नहा लिया, सब एकदम हो गया, है ना। तो I got refreshed first and went for a morning walk. अब बहुत सारे लोग होंगे जो मॉर्निंग वॉक पे जाते हैं, बहुत सारे लोग होंगे जो मॉर्निंग वॉक पे नहीं जाते हैं। अगर नहीं जाते हैं तो जाने लगिए, तो ये लाइन आपके काम आ जाएगी। और अगर आप नहीं जाते हैं तो आप ये लाइन को नहीं लिखेंगे, आप सिर्फ लिखेंगे मैं पहले रिफ्रेश हुआ, यानी कि आई गॉट रिफ्रेश। याद रखिए, आप शुरुआती वक्त में आप हिंदी का सहारा ले सकते हैं। नीचे जैसे यहाँ पे आपके, आपके मैंने हिंदी यहाँ पे लिखी है सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए, आप हिंदी का प्रयोग नहीं करेंगे। शुरुआती अगर एक दो दिन में आपको अनकंफर्टेबल महसूस हो तो आप कर सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए हिंदी का प्रयोग नहीं करिए तो ज्यादा बेहतर होगा। शुरू गलत लिखिए शुरुआत दिन से, फिर इसी क्लास पे, इसी क्लास नंबर 13 वीडियो नंबर पे आकर के दोबारा से रिपीट कर लीजिए, चेक कर लीजिए इसी वीडियो से मिला करके कि मैंने सही किया गलत किया। और अगर वीडियो से नहीं चेक करना है तो आप ई बुक से चेक कर लीजिए। अगर आपने अभी तक ई बुक नहीं ली है तो मैं बताऊंगी कैसे लेना है उसको, आप ई बुक से भी चेक कर सकते हैं कि आपने सही लिखा या गलत लिखा, ठीक है। I get refreshed for I got refreshed first, मैं पहले रिफ्रेश हुआ। And went for a morning walk, और सुबह की सैर के लिए निकला। उसके बाद क्या करते हैं, after that I took my breakfast, उसके बाद मैंने अपना नाश्ता किया। ये लाइन भी सबके लिए कॉमन है, सारे लोग नाश्ता करते हैं, है ना, सारे लोग करते हैं ना। After that I took my breakfast, उसके बाद मैंने अपना नाश्ता किया। आगे बढ़ते हैं, then I got ready for my classes या then I got ready for my office. आप अगर ऑफिस गोइंग हैं तो ऑफिस हो जाएगा, क्लासेस वाले हैं तो क्लासेस हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आप मान के चलिए ऑफिस नहीं जाते हैं, आप हाउस, हाउस वाइफ है या हाउस वर्क करते हैं, हाउस होल्ड अपना, अपना काम है आपका, ठीक है, तो भी तो ऑफिस ही है। या नॉर्मल सिर्फ वर्क का भी प्रयोग यहाँ पे कर सकते हैं, I got ready for my work. हो गई बात क्लियर। या तो क्लास जाएंगे या तो ऑफिस जाएंगे, काम करेंगे ना भाई, घर का हो या बाहर का हो, काम तो काम है। तो I got ready for my work हो जाएगा वहां पे, क्लियर। फिर मैं अपनी क्लासेस या ऑफिस या काम के लिए तैयार हो गया। बढ़ते हैं आगे। After coming back from office या class I took my lunch. Office या क्लास से वापस आने के बाद मैंने अपना लंच किया। दोपहर हो गई है, लंच करेंगे, है ना। दोपहर के खाने को क्या कहते हैं? लंच कहते हैं। अगर वर्ड मीनिंग की वीडियो नहीं देखी है तो वो देखना पड़ेगा। After coming back from office या class I took my lunch. बढ़ते हैं आगे। आई टुक सम रेस्ट, मैंने थोड़ा आराम किया। लंच करने के बाद भी नॉर्मली लोग आराम करते हैं। आई टुक सम रेस्ट, मैंने थोड़ा आराम किया। Then went to the market to buy some groceries. Groceries का मतलब होता है किराने का सामान। आप मतलब सब्जी, भाजी या फिर चावल, दाल, नॉर्मली किराने का सामान अगर आप समझ रहे हैं तो आप ग्रोसरीज, किराने का सामान मतलब ग्रोसरीज होती है, ठीक है। Then went to the market to buy some groceries, फिर मैं कुछ किराने का सामान खरीदने के लिए बाजार गया।
उसके बाद बाजार से वापस आएंगे। When I came back home I took some snacks and tea. शाम की भाई चाय तो चाहिए, है ना। जब मैं घर वापस आया तो मैंने कुछ स्नैक्स और चाय ली। याद रखिए हम लोग जो है हिंदी में, मैं हिंदी का प्रयोग यहाँ पे इसलिए कर रही हूँ ताकि आपको बेहतर तरीके से समझ आ जाए, ठीक है। आपने English का ही प्रयोग करना है। When I came back home I took some snacks and tea. इसके बाद क्या करेंगे? Watched TV for an hour. फिर एक घंटे टीवी देखा। क्या किया? शाम को टीवी देखते हैं नॉर्मली लोग। फिर एक घंटे टीवी देखा। Watched TV for an hour. उसके बाद then I took dinner with my family. फिर मैंने अपने परिवार के साथ डिनर किया एंड स्लेप्ट और सो गया। सिंपल, बहुत ज्यादा मुश्किल तो नहीं था। Then I took dinner with my family. मैंने अपने, फिर मैंने अपने परिवार के साथ डिनर किया, मतलब रात का भोजन खाया, डिनर किया और सो गया एंड स्लेप्ट। सिंपल सा है, सिंपल सी दिनचर्या मैंने रखी है बिकॉज मुझे नहीं पता आप सबकी दिनचर्या क्या है, but most of the time मैंने मोस्ट ऑफ द चीज़ें मैंने इसमें इंक्लूड की हैं। आप सुबह उठेंगे ही एक पर्टिकुलर टाइम पे, आप अगर एक्सरसाइज करते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं करते हैं तो करना शुरू कर दीजिए। उसके बाद आप नाश्ता करेंगे ही, आप ऑफिस जाएंगे या तो काम करेंगे या तो स्कूल जाएंगे, फिर आप लंच करेंगे ही। उसके बाद आप थोड़ा बहुत आराम हो सकता है करें या ना भी करें, जो लोग ऑफिस जाते हैं हो सकता है वो लोग उतना आराम ना करते हो दोपहर में, तो आप उस जगह को स्किप कर दीजिएगा, छोड़ दीजिएगा उस जगह को। शाम की चाय आप लेते ही होंगे, टीवी आप शाम को देखते ही होंगे, रात का खाना खा करके सोते ही होंगे। ये सारे काम तो ऐसे हैं जो हर कोई करता होगा, ऐसा कोई इंसान होगा जो ये सारे काम नहीं करता। तो आपको बस इन सारी चीजों को यानी कि अपने दिनचर्या को प्रैक्टिस करनी है। आपका होमवर्क 21 दिन के लिए प्रैक्टिस करनी है, इसको अपना होमवर्क ही समझ के चलिए। अगर आप सच में अंग्रेजी बोलना चाहते हैं तो ये काम 21 दिन तक जरूर करें। 22वें दिन से आप अपने आप में बदलाव देखेंगे कि क्या जो बदलाव तो आपको पहले दिन से दिखना शुरू हो जाएगा, फिर दु-, फिर तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन जाते जाते आप खुद में इंप्रूवमेंट करने लगेंगे। आप फिर इन्हीं वाक्यों पर डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, आप अपने बाकी की दिनचर्या में जो है ना, जो छोटी-छोटी चीजें आप और करते हैं उसको भी शामिल करने लगेंगे। क्योंकि अगर आप डे वन से मेरी कोर्स को कर रहे हैं तो मुझे उम्मीद है कि अब तक आप में बहुत इंप्रूवमेंट आ गई है, बहुत अच्छी खासी आपकी बैकग्राउंड जो है, नॉलेज जो है आपकी तैयार हो चुकी है चीजों को सजा करके लिखने के लिए। हो गई है ना तैयार, है ना? तो इसको जब आप करेंगे अगले 21 दिन के लिए, यकीन मानिए आप 22वें दिन से बिल्कुल एकदम सटीक अंग्रेजी बोलने लगेंगे, ठीक है। तो कौन-कौन इस चीज़ को 21 दिन के लिए कर रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपकी सहूलियत के लिए और बता दूं, अगले 21 दिन तक प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आए और अपनी दिनचर्या को लिखें। सबसे बेहतर तो यही होगा कि आप अपनी डायरी में लिखिए। आप कमेंट सेक्शन में भी लिखिएगा तो मुझे पता चलेगा कौन-कौन प्रैक्टिस कर रहा है। तो चलिए जल्दी से सारे के सारे कॉपी उठाइए, पेन उठाइए और आज से अभी से अपनी दिनचर्या लिखेंगे आप, उसके बाद सोने जाएंगे। क्लियर हो गई बात? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। क्लास के साथ ही बता दूं, जो Basic Plus Spoken English की बुक है वो आ चुकी है। 1 दिसंबर से मैंने प्रॉमिस किया था कि किताब आ जाएगी ई बुक, तो वो आ चुकी है। अगर आपको अभी तक नहीं मिली है तो इस नंबर पर कर लीजिए व्हाट्सएप और इस ई बुक को मंगवा लीजिए। ये ई बुक आपके पास रहेगी। ये कोर्स जो है वो हमेशा फ्री ही रहेगा, इसके लिए बिल्कुल निश्चिंत रहें। आप कभी भी, आपको जब दोबारा महसूस हो कि आपको रिवीजन की ज़रूरत है, आपके पास बस ई बुक होना चाहिए। उस ई बुक के साथ आप इन 15 के 15 वीडियो लेक्चर्स को दोबारा से रिवाइज करेंगे, आपकी अंग्रेजी में बहुत बेहतर तरीके से, खूबसूरती से सुधार आ जाएगा। इसके बाद तो मैं कोर्सेज कराती ही रहूंगी, एडवांस कोर्स कराऊंगी, बेसिक, इसके बाद जो बेसिक प्लस कराया है इसके बाद एक लेवल अप ऊपर वाला कोर्स कराऊंगी, फिर एडवांस कराऊंगी, फिर फ्लुएंट के लिए कराऊंगी, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो बिल्कुल ई बुक को ले लीजिएगा याद से। और इसके साथ ही आप सबके सामने है भारत का इकलौता मिनी spoken English course, जिसको आप प्यार से छोटू spoken English course भी बुला सकते हैं। इसकी तो मैं जितनी तारीफ करूं उतनी कम है। इसमें आपको मिल जाता है दुनिया का हर वो वाक्य जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं अंग्रेजी बोलते वक्त, उसका स्ट्रक्चर, उसका रूल्स, ये सारी चीज़ें। तो इसके लिए भी आपको इसी, इसी नंबर पर व्हाट्सअप करना है लिख करके, मुझे मिनी spoken English course और उसकी ई बुक चाहिए, तो आपको ये दोनों भी हमारी टीम द्वारा भेज दिया जाएगा। ये चीज़ भी आ चुकी है, इसकी क्लास भी आ चुकी है, इसकी ई बुक भी आ चुकी है, सो निश्चिंत रहें। और ये 3 किताबें भी बहुत जल्द आ रही हैं, आप तक पहुंचेंगी ये तीनों किताबें, और एक किट भी आ रहा है। तो कौन-कौन एक्साइटेड है कौन से कौन सी किताब के लिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसके साथ अगर जुड़ना चाहेंगे हमसे हमारे premium WhatsApp spoken English course में, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। दिल दिमाग में जो भी सवाल हो आपके, मैसेज करके पूछ लिया करें और ये ज़रूर पूछ लें कि अगली बैच जो है इस कोर्स की कब शुरू हो रही है। ये है बेसिक ग्रामर का कोर्स, यानी कि ग्रामर की कोर्स है, बिल्कुल बेसिक वाली कोर्स है, मतलब जीरो से सिखाए जाने वाली कोर्स है। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और बच्चों के लिए ग्रामर वाली कोर्स काफ़ी इंटरैक्टिव कोर्स है, खेल खेल में बच्चों को सिखाया जाता है, तो बच्चे की लर्निंग जो है बहुत अच्छी होती है और फास्ट होती है। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। और अगर आप स्कूल जाने वाले बच्चे हैं या आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो राइटिंग सेक्शन और ग्रामर सेक्शन अगर आपको मुसीबत लगती है तो ये कोर्स फिर बिल्कुल आपके लिए है। राइटिंग सेक्शन मतलब ऐसे राइटिंग हो गया, डिबेट राइटिंग, म्युनिसिपैलिटी को लेटर, लेटर टू एडिटर हो गया, बिजनेस इंक्वायरी के लिए लेटर, इंटरव्यू के लिए लेटर, ये सारी चीज़ें इसमें कराई जाती हैं और ग्रामर भी कराया जाता है। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं और ऐसे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। चाहे आपकी वोकैबुलरी हो, ग्रामर हो बेसिक से एडवांस तक, या आरसी हो, या क्वेश्चंस हो लेटेस्ट पैटर्न के, सारी चीज़ें कराई जाती हैं। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखेंगे, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएँ। जानकारी मिलने में फिर भी बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें। और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। Clear? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.